हेलो माय स्टूडेंट्स, मैं सुनील सर आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल DC Academy में। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे paragraph नंबर सिक्स की, जिसका हम देखेंगे किस प्रकार से ट्रांसलेट करते हैं इंग्लिश में। काफ़ी इंपॉर्टेंट paragraph है। अगर इस तरह का paragraph एग्जाम में अगर आ जाता है तो आप किस तरीके से इसको बेहतर ढंग से कर सकते हैं जिससे आपके एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आ जाएं। तो आइए हम देखते हैं इस वीडियो को और काफ़ी अच्छे तरीके से समझिएगा स्टूडेंट्स, वीडियो को एंड तक देखिएगा। जहाँ कहीं पर आपको समझ में ना आए वहाँ पर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ लीजिएगा स्टूडेंट्स। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। लिखा है शिक्षा लक्ष्य नहीं है अपितु अपितु लक्ष्य पूर्ति का साधन है। देखिए ये बहुत अच्छी बात कही गई है शिक्षा के बारे में। बताया गया शिक्षा जो है एक लक्ष्य नहीं है बल्कि क्या है, लक्ष्य पूर्ति का साधन है। यानी कि जो भी हमको लक्ष्य प्राप्त करना है उसके लिए क्या है, ये एक क्या है, उसका साधन है, मीन्स है। तो हम बात करेंगे एजुकेशन की। तो लिखा है education is not an aim. आप लोग लक्ष्य के लिए एम का ही यूज़ करेंगे, पर मैं बता दूं कि यहाँ पर एम का यूज ना करके आप लोग करिए यहाँ पर एंड का। एंड का मतलब अंत। तो हमको शिक्षा को जो है अपने जीवन का अंत नहीं बनाना है, यानी लक्ष्य नहीं बनाना है, तो यहाँ पर एंड का यूज ज़्यादा अच्छा होगा। तो आप यहाँ एम का यूज ना करके एंड का यूज कीजिए। तो education is not an end, अपितु, अपितु के लिए क्या लिखेंगे, बट। क्या है, एक साधन है। तो क्या साधन है, लक्ष्य के बारे में बात, जी एजुकेशन के बारे में बात हो रहा है, तो हमें लिखेंगे बट अ मीन्स क्या है, टू एन एंड। मतलब कि लक्ष्य पाने के लिए क्या है, एक साधन है। लक्ष्य पूर्ति या लक्ष्य पाने के लिए क्या है, एक साधन है। तो यहाँ पर भी मैंने एंड का यूज किया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये जो सेंटेंस था एक साधारण सेंटेंस था जिसमें हमने इज का यूज करके जो है सेंटेंस को बनाया है। आगे देखते हैं क्या दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों का क्या होगा, इन अदर वर्ड्स, ठीक है ना, दूसरे शब्दों में हम बच्चों को केवल शिक्षित करने के दृष्टि से शिक्षा प्रदान नहीं करते हैं। ये कैसा सेंटेंस है, प्रेजेंट इंडिफिनिट है। बात कर रहे हैं सब्जेक्ट की, ही हम हैं, तो यहाँ लिखेंगे वी, और चूंकि ये नेगेटिव है तो हम लिखेंगे डू नॉट. अब क्या है, शिक्षा प्रदान करना, तो भैया वर्ब क्या हो जाएगा यहाँ पर, एजुकेट। तो वी डू नॉट एजुकेट, किसको नहीं प्रदान कर रहे हैं, किसको शिक्षा प्रदान नहीं करते हैं, बच्चों को। We do not educate children.
अब क्या है आगे देखिए कि हम बच्चों को केवल शिक्षित करने की दृष्टि से शिक्षा नहीं करते, शिक्षित नहीं करते हैं। तो we, in other words we do not educate children. अब आया है शिक्षित करने की दृष्टि से, ओनली सिर्फ आया ना, देखिए बच्चों को केवल, ओनली सिर्फ for the purpose, only for the purpose to educating them. Them माने उन्हें, एजुकेटिंग में शिक्षित करने के लिए, यानी कि हम सिर्फ और सिर्फ ओनली फॉर द पर्पस, यानी हमारा सिर्फ ये उद्देश्य नहीं होता है कि उनको शिक्षित किया जाए, यानी कि हम बच्चों को शिक्षा प्रदान नहीं करते हैं केवल इस दृष्टि से कि उनको शिक्षित किया जाए। तो कहने का मतलब यह है कि हम बच्चों को केवल शिक्षित करने की, की दृष्टि से शिक्षा प्रदान नहीं करते हैं। बन गया स्टूडेंट्स आपका ये सेंटेंस पूरा सही है। तो देखिए बनाने का तरीका क्या है कि सबसे पहले हमने सब्जेक्ट देखा वी है, डू नॉट मिस नहीं करते हैं, क्या नहीं करते हैं, शिक्षा प्रदान नहीं करते हैं, किसको नहीं करते हैं, चिल्ड्रेन को, ओनली फॉर द पर्पस, सिर्फ इस उद्देश्य से, टू एजुकेटिंग देम, यानी कि सिर्फ इस उद्देश्य से कि उनको शिक्षित कर दिया जाए, इस पर्पस से हम लोग बच्चों को एजुकेट नहीं करते हैं। ठीक है ना, कोई समस्या, किसी प्रकार की कोई दिक्कत एजुकेटिंग के समझ में आया आपको? चलिए हमारा उद्देश्य, तो अब देखिए यहाँ पर अवर, हमारा उद्देश्य यानी कि पर्पस, आवर पर्पस, हमारा उद्देश्य उन्हें जीवन के लिए सक्षम बनाना है। आवर पर्पस इज मीन्स है to make means banana, our purpose is to make उन्हें, मेक देम मीन्स उन्हें जीवन के लिए सक्षम बनाना है। तो we, our purpose is to make them fit for life. देखिए उन्हें बनाना है, क्या बनाना है, फिट बनाना है, सक्षम बनाना है, फॉर मीन्स के लिए, लाइफ मीन्स जीवन के लिए। तो our purpose is to make them fit for life. देखिए कैसे सेंटेंस बनता जा रहा है। अगर कहीं भी किसी प्रकार की समस्या होती है तो हम सेंटेंस को रोकना नहीं चाहिए, हमें बना देना चाहिए। स्पेलिंग आपकी सीखनी चाहिए, मीनिंग आपकी सीखनी चाहिए, ग्रामेटिकल जो रूल होता है उस पर हमको फॉलो करना है, हमारा सेंटेंस बिल्कुल सही जाएगा स्टूडेंट्स। वैसे भी सेंटेंस को बनाने के तरीके कई होते हैं, कई तरीके से सेंटेंस बनाया जाता है, तो ये नहीं कि आपका सेंटेंस गलत हो रहा है, आपका भी सेंटेंस सही है, एग्जामिनर आपको अच्छे नंबर दे सकता है। अब बात करते हैं जैसे ही हम वास्तविकता का अनुभव कर लेंगे, तो देखिए जैसे के लिए क्या लिखेंगे हम, एज सून एज, जैसे के लिए हम वी वास्तविकता का अनुभव कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये जो सेंटेंस है आपको लग रहा है कि फ्यूचर टेंस है, वास्तविकता का अनुभव कर लेंगे। आगे लेकिन पढ़िए, कह रहा है तो हमारी समझ में आ जाएगा कि शिक्षण विधि का चयन करना बहुत महत्वपूर्ण है। ये सेंटेंस जानते क्या है, एक कंडीशन दे रहा है। कंडीशन मीन्स होता है शर्त। शर्त ये है कि पहले वास्तविकता का अनुभव करना है। तो जब शर्त वाले सेंटेंस आते हैं तो को पता होना चाहिए कि जो शर्त वाले यानी कंडीशन सेंटेंस होते हैं उनको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाते हैं। तो as as soon as we अनुभव कर लेंगे, रियलाइज, क्या अनुभव कर लेंगे, द ट्रुथ, वास्तविकता का या रियलिटी का। तो as soon as we realise the truth, फिर कॉमा, तो हमारी यानी कि वी समझ में आ जाएगा, तो समझ में आ जाएगा will understand, we will understand, समझ में आ जाएगा दैट मिस की शिक्षण विधि का चयन करना बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसको हम बनाएंगे इट इज से, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए स्टूडेंट्स कितना आसानी सेंटेंस बनता चला जा रहा है। It is very important to choose the system of education, ठीक है ना, द सिस्टम ऑफ एजुकेशन तो बन गया। शिक्षण विधि को कहते हैं सिस्टम एजुकेशन। चयन करना का चूज हो गया, बहुत वेरी इंपॉर्टेंट है, सॉरी वेरी, हाँ वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आगे कह रहा है जो, तो जो के लिए हम क्या लिखेंगे, विच बच्चों को यथार्थ रूप में जीवन के लिए तैयार करेगी, विच विल प्रिपेयर, विच माने जो, विल प्रिपेयर मीन्स तैयार करेगी। लेकिन यहाँ पे देखिए यथार्थ रूप से, तो विच विल यहाँ पर हम लिख देंगे रियली, क्या लिख देंगे, रियली, सही कर दें इसको। यथार्थ रूप के लिए हम रियली का यहाँ यूज कर लेंगे, तो होगा विच विल रियली प्रिपेयर, किसको करते कि भाई बच्चों को, चिल्ड्रेन, जीवन के लिए ना, फॉर लाइफ। तो देखिए सेंटेंस बन चुका है आपका, ये paragraph हो चुका है। आपको कितने सम, कम समय लगेंगे, आपको समझा रहा था इसलिए समय लगा, लेकिन आप इसको एग्जैक्ट अगर करेंगे तो चार से पाँच मिनट का समय बहुत है इसको paragraph को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए। लास्ट लाइन की बात कर लें तो हम जैसे ही as soon as we realise, हम अनुभव करेंगे, वास्तविकता का अनुभव करेंगे द ट्रूथ को, तो वी विल अंडरस्टैंड, हमको समझ में आ जाएगा दैट मीन्स कि it is very important to choose the system education. तो हमें ये समझ में आ जाएगा कि एजुकेशन सिस्टम का चुनाव करना कितना इंपॉर्टेंट है, which will really prepare children for life, जो वास्तविकता में या यथार्थ रूप से बच्चों को जीवन के लिए क्या करेगी, तैयार करेगी, इसलिए हमने यहाँ पर विल का यूज़ किया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको स्टूडेंट्स ये जो paragraph समझ में आया होगा, इसको English में कैसे ट्रांसलेट करते हैं ये भी आपने देखा होगा। तो ऐसे ही हमको ट्रांसलेट करते जाना है। बस एक चीज़ ध्यान रखना, आपको मीनिंग बहुत ज़्यादा याद करनी है, ग्रामेटिकली रूल आपका सही होना चाहिए, बस आपका सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगर कभी भी एग्जाम में paragraph आता है तो आप उसको जरूर करके आइएगा, चाहे जैसे भी करिए। तो स्टूडेंट्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, समझ में आया है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए स्टूडेंट्स। तो आपका स्टूडेंट्स बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। Thanks for watching.